नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का super coaching IAS by Testbook में। तो दोस्तों, Human Rights Watch ने अपनी 2023 की सालाना वर्ल्ड रिपोर्ट पब्लिकेशन पब्लिश कर दी है और उसमें उन्होंने कुछ चौंकाने वाली बातें बताई हैं, जिसमें सबसे पहले उन्होंने western countries को कहा है कि आप china से india अपने सप्लाई लाइंस एंड इंडस्ट्रीज को शिफ्ट ना करें, और इसके पीछे कारण जो उन्होंने दिया है वो भी उतना ही चौंकाने वाला है। उन्होंने कहा है कि भारत वो देश है जहां पे माइनॉरिटीज के घर तोड़े जा रहे हैं, जहां पे सिविक स्पेस को कंस्ट्रेन किया जा रहा है, जहां पे कहीं ना कहीं लोगों के अधिकारों का हनन हो रहा है, जिसमें एफसीआरए और अलग-अलग रूल्स का इस्तेमाल करके एनजीओज को ब्रीदिंग स्पेस नहीं मिल रहा है। तो ऐसे देश में अगर आप इतनी आसानी से इंडस्ट्रीज को शिफ्ट कर देंगे तो कहीं ना कहीं आप मोदी गवर्नमेंट पर कंट्रोल ना पा, नहीं ला पाएंगे और कहीं ना कहीं मोदी गवर्नमेंट पर आप एक तरीके से, उनका कहना है कि उनको आसानी से बिना लेवरेज का इस्तेमाल किए उनको कहीं ना कहीं अपनी मनमानी करने देंगे। तो एक तरीके से वो कह रहे हैं कि india पे, india के इंटरनल अफेयर्स में western countries को कंट्रोल करना चाहिए, इंटरफेयर करना चाहिए। तो क्या है ये सब कुछ, आइए आज की इस क्लास में इसी पर चर्चा करते हैं। आप देख सकते हैं न्यूज में आ गया है, don't shift supply chains from China to India, HRW ने west को कह दिया है। तो न्यूज में है दोस्तों जो लेटेस्ट एनुअल रिपोर्ट है HRW Human Rights Watch की वर्ल्ड रिपोर्ट 2023, उसमें कहीं ना कहीं साउथ ब्लॉक में काफी ज्यादा परेशानियां खड़ी कर दी हैं। उन्होंने west को कहा है, Human Rights Watch ने, कि आप जो अपने सप्लाई चेन्स china से भारत की ओर शिफ्ट कर रहे हैं थोड़ा उस पर ध्यान दें, सरकमस्पेक्ट करें, एक बार पुनः सोचें, पुनः विचार करें। और उन्होंने पूरे के पूरे india और उसके नेबरहुड को क्रिटिसाइज किया है, लेकिन india के खिलाफ west को तो वार्निंग दे दी है। उन्होंने Australia, Japan, Canada, UK, European Union and US को कहा है, india के खिलाफ उन्होंने एक चेतावनी दी है, जिसमें कारण क्या है इसके पीछे अगर आप बैकग्राउंड में देखें तो आप सभी जानते हैं, हम कई वीडियोस बना चुके हैं china प्लस वन पे, किस प्रकार से एप्पल से लेके अलग-अलग companies, even Chinese companies China से डिकपल करना चाह रही हैं, china के साथ-साथ और एक देश में अपने सप्लाई चेन्स लाना चाह रही हैं, जिसमें वियतनाम और भारत दोनों बहुत तेजी से उभर रहा है और west इसमें india के साथ काफी कंफर्टेबल भी है। सिर्फ ट्रेड अरेंजमेंट के लिए ही नहीं, क्वाड के अंतर्गत सिक्योरिटी अरेंजमेंट में भी india के साथ काफी क्लोजली इन्वॉल्व हो रहा है। तो यहाँ पे जो वार्निंग है एग्जैक्टली, आइए मैं आपको वर्ड बाय वर्ड बताता हूं क्या वार्न किया है Human Rights Watch ने। Human Rights Watch ने कहा है कि कहीं ना कहीं आप west को कहा है कि आप india के साथ अपने टाइज मजबूत कर रहे हैं, तो यहाँ पे आपके पास बहुत अच्छा मौका है पीएम narendra modi जी पर, कहीं ना कहीं उन पर एक लेवरेज है, क्योंकि india में जो सिविक स्पेस है वो बहुत कम होता जा रहा है। जो एनजीओज हैं, जो एक्टिविस्ट हैं, उनके जो अधिकार हैं वो कहीं ना कहीं उन हनन हो रहा है, और यहां पर आप इतने आसानी से अपने जो टाइज हैं india के साथ मजबूत मत कीजिए, उन पर कहीं ना कहीं दबाव डालिए कि वो अपने एनजीओज को खुले हवा में सांस लेने दें, ऐसा उनका कहना है। यहां पर एचआरडब्ल्यू ने यह भी कहा है, कुछ एग्जाम्पल्स दिए हैं कैसे india में जो एनजीओज हैं, जो सिविक स्पेस है, कैसे कर्टेल हो रहा है। तो यहां पे एचआरडब्ल्यू ने कहा है कि 2022 ने गवर्नमेंट ने उन सारे एक्टिविस्ट ग्रुप्स, वो सारे मीडिया, आपको मालूम है किस मीडिया की यहां पर बात हो रही है, वो सारे एक्टिविस्ट ग्रुप, वो सारे मीडिया को हैरेस किया है, इनकम टैक्स के रेड्स किए गए हैं, ईडी का इस्तेमाल किया गया है और एफसीआरए के अंतर्गत कहीं ना कहीं फाइनेंशियल इरेगुलरिटीज जबरदस्ती फाइंड कर करके कहीं ना कहीं उनके खिलाफ इन सारे रूल्स को वेपनाइज कर दिया है। और ये सारे संस्थाएं जो कि india को डेमोक्रेसी बनाती हैं वो कहीं ना कहीं सांस नहीं ले पा रही। और तो और सुनिए उन्होंने क्या क्या कहा। उन्होंने कहा कि कई अथॉरिटीज हैं जो कि बीजेपी रूल्ड स्टेट्स में, पार्टी का नाम लेते हुए कहा है, जहां पे माइनॉरिटीज के होम्स, ये तो मैं कह रहा हूं, उन्होंने तो साफ साफ धर्म विशेष का नाम ले लिया है कि मुस्लिम होम्स को डिमोलिश किया जा रहा है एंड प्रॉपर्टीज को डिमोलिश किया जा रहा है सिर्फ और सिर्फ इसलिए क्योंकि वहां के रहने वाले लोग किसी प्रोटेस्ट में भाग ले रहे हैं। तो एक प्रकार का समरी पनिशमेंट किया जा रहा है, एक साथ सबको पनिश कर दिया जा रहा है प्रोटेस्ट में भाग लेने के लिए। और यहाँ पे ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ को भी फॉलो नहीं किया जा रहा। तो यहाँ पे इन एचआरडब्ल्यू से पूछना चाहिए कि भारत में एक वेल फंक्शनिंग जुडिशरी है जो कि जुडिशियल एक्टिविज्म के लिए जानी जाती है, अनलाइक अदर कंट्रीज। तो यहाँ पे रूल ऑफ लॉ बेंड करना तो बहुत मुश्किल है। यहाँ पे जुडिशरी इतनी ही ज्यादा कंपैशनेट है कि इलीगल इंक्रोचमेंट अगर किसी लैंड पे होता है उसके बावजूद भी जुडिशरी साफ साफ कहती है कि अगर भले वो इलीगल इंक्रोचर्स हैं लैंड पर, उनको पहले पुनः विस्थापित जो लोग हैं उनको रिहैबिलिटेट करवाएं और फिर जाके वो लैंड के साथ कुछ भी छेड़खानी करें। तो यहाँ पे ये सारी बातें कहीं ना कहीं एचआरडब्ल्यू झूठ फैला रहा है, साजिश फैला रहा है, जो कि साफ साफ दिख रहा है। अब आपके मन में काफी लोगों के ख्याल होगा, सर ये Human Rights Watch है क्या, क्या ये यूएन की संस्था है? बिल्कुल नहीं, ये एक इंटरनेशनल एनजीओ है, लेकिन इसकी बात को काफी ज्यादा तवज्जो दिया जाता है। इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है, एडवोकेसी करती है Human Rights की। इतना तवज्जो क्यों है इसकी बात को? इसीलिए है क्योंकि 1997 में Human Rights Watch को नोबेल पीस प्राइज भी मिल चुका है। ये फाउंडिंग मेंबर है international campaign to ban landmines और उसी के लिए इसे नोबेल पीस प्राइज मिला था। इसके सिवा 2008 में भी इसका लीडिंग रोल था, जिसके अंतर्गत क्लस्टर म्यूनिशंस को बैन किया गया था, क्लस्टर म्यूनिशंस बैन किए गए थे। इनका जो पब्लिकेशन है वो आपको याद रखना है, वो है वर्ल्ड रिपोर्ट, सालाना है, हर साल आता है, 2023 का भी आया है, जिसमें ये सारी फाइंडिंग्स है। एचआरडब्ल्यू को क्रिटिसाइज भी किया जाता है क्योंकि इनकी रिवॉल्विंग डोर हायरिंग पॉलिसी है यूएस गवर्नमेंट के साथ। मतलब क्या होता है दोस्तों कि जो अमेरिकन गवर्नमेंट में काम कर रहे हैं वो कभी एचआरडब्ल्यू में भी काम कर रहे हैं, और एचआरडब्ल्यू के लोग भी लैटरली अगर आप देखें तो अमेरिकन गवर्नमेंट में काम करते हैं। तो इसी वजह से Human Rights की जो वॉच की जो बात होती है उसको वजन मिलता है। आप देखें तो एचआरडब्ल्यू के जो 2023 वाला संस्करण है वर्ल्ड रिपोर्ट का, उसमें कई जगह पे तो लैंग्वेज आप अगर देखें तो आइडेंटिकल है यूएस स्टेट डिपार्टमेंट रिपोर्ट और इंटरनेशनल रिलीजियस फ्रीडम से। तो इस प्रकार से ये बता रहा है Human Rights Watch जो कहती है कहीं ना कहीं इसमें अमेरिकन गवर्नमेंट की भी कुछ उस प्रकार की पॉलिसी होती है। तो अब यहां पर सवाल उठता है इस रिपोर्ट का क्या इंपैक्ट होने वाला है, क्या west हीड करने वाला है इस रिपोर्ट पर? तो दोस्तों कहीं ना कहीं आपको बताना चाहूंगा जो china प्लस वन हो रहा है, जो डीकपलिंग हो रही है चाइनीज इकोनॉमी से, वो हमारे हित में तो वो कर नहीं रहे, उनकी कंपनी उनकी इंडस्ट्रीज वो अपने हित में कर रहे हैं, उनको अपने हित में जो बेहतर ऑल्टरनेटिव लग रहा है वो उस तरफ मूव कर रहे हैं। china भी गए थे तो हमसे पूछ के तो गए नहीं थे, तो अब भारत भी आएंगे तो हमसे पूछ के जो पॉलिसीज हैं उतना ही पॉलिसीज का पालन करेंगे, भारत का जो रूल है वो रूल का पालन करेंगे तो india में welcome है, काम करें। तो दोस्तों ये सारा एक टूल है नियो कॉलोनियलिज्म का, एक तरीके का प्रेशर टैक्टिक्स होता है, कैसे डेमोक्रेसी आने के बावजूद भी आप किसी सोवरेन कंट्री के इंटरनल अफेयर्स में इंटरफेयर करें। तो बोल दे तुम्हारे देश में माइनॉरिटी के अधिकार सुरक्षित नहीं है, तुम्हारे देश में जो रूल ऑफ लॉ है उसका उसको पालन नहीं हो रहा है, तुम्हारे देश में सिविल राइट्स के लिए, सिविल सोसाइटी के लिए ब्रीदिंग स्पेस नहीं है। तो ये सारे एक तरीके के टूल्स हैं नियो कॉलोनियलिज्म के, जिसके अंतर्गत ये इंटरफेयर करते हैं अन्य डेमोक्रेसी में। तो दोस्तों ये सारी बातें पुरानी हो गई। एचआरडब्ल्यू ने वर्ल्ड 2023 रिपोर्ट में ही कहा है कि वो जमाना चला गया जब west अकेला फ्लैग बेयरर था Human Rights का। आज के टाइम में एक ही लाइन उसमें मुझे सही लगी, वो यही थी कि west अकेला जब पहले फ्लैग बेयरर था Human Rights का, अब वो जमाना चला गया, अब इमर्जिंग कंट्रीज भी, इनको भी बहुत बड़ा रोल इनका होने वाला है। तो इस तरफ उन्होंने भी इशारा किया था, जो कि बात बिल्कुल सही है। west का सूरज ढल चुका है, ये बात वो भी जानते हैं। मे बी 10, 15, 20 साल है अमेरिका के पास, उसके बाद उनके लिए डिक्लाइन ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है, उसके बाद स्टैग्नेट करना, स्टैग्नेट कर चुके हैं, अब डिक्लाइन होना है, तो अब उनके पास ज़्यादा दिन बचा नहीं है। तो अब आखिरी आप समझ सकते हैं कुछ दिन है, तो बस वही है। तो नियो कॉलोनियलिज्म का टूल है जिसका वो इस्तेमाल कर रहे हैं। कहीं ना कहीं भारत का जो स्टैंड है रशिया यूक्रेन जंग में, उसको लेकर वो थोड़े असंतुष्ट हैं। तो क्या india पे इस पे फर्क पड़ेगा? ये तस्वीर सब बता रही है, मुझे नहीं लगता। आप देख सकते हैं हमारे प्रधानमंत्री कितना ही तवज्जो देंगे इस रिपोर्ट को, आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं, ये तस्वीर सब बताती है। दोस्तों आज की क्लास पसंद आई होगी तो लाइक जरूर कीजिएगा। टेलीग्राम चैनल है जहां पर आप जुड़ सकते हैं और पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी एक साल की UPSC CSE की सब्सक्रिप्शन आपको मिलती है उनतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में। Use the coupon code Kinjal, जिसके अंतर्गत आपको GS course, optional course, subject course, CSAT के कोर्सेज मिलते हैं, सुपर टीचर्स के कोर्सेज मिलते हैं। ये सब कुछ आपको मिलता है केवल उनतीस नौ सौ निन्यानवे में। और इतना ही नहीं, आप साढ़े तीन बजे मेरे मास्टर क्लास में भी मुझसे जुड़ सकते हैं। इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।